हेलो गाईज आपको स्वागत है आपके अपनी चैनल टॉप से और टूडे में आज हम डिसकस करने वाले बिल्ला सौफ्ट लिम्टिड इस स्टॉक में देखें तो आज की दिन एक रुपे की तीजी देखने को मिल रही है और ये स्टॉक आदे परसेंट के करीब की तीजी द दिखाता हुआ नजर आ रहा है हम इस वीडियो में ये डिसकस करेंगे कि इस स्टॉक में फ्यूचर में क्या टार्गिट बंत वे नजर आ रहे हैं और हमें इस स्टॉक लोग स्कापी ट्रेड करके चलना सही है सबसे पहले अगर हम टेक्निकल्स पर चलें तो कुछ इस प्र गिरावट देखने को मिल रही है और एक महिने में सोरी तीन महिने में देखने हो तो इस स्टॉक में आल्मोस्ट आट परसेंट के करीब की गिरावट देखने को मिल रही है और एक साल में इस स्टॉक में 45 परसेंट के नेगिटिव रिटन दिये है इस स्टॉक में देखने तो काफी निवेश को कोई बड़ा नुकसान होता हुआ नजर आ रहा है जैसा कि अगर आप इस स्टॉक कर लॉंग टर्म कर चार्ट पैटन देखें तो इस स्टॉक में एक हाई बनता हुआ नजर आ है 585 रुपे 585 रुपे इस स्टॉक में इस पॉयंट पर एक हाई बना उपरी लेबल पर देखी तो इस नेगरटीव ट्रेंग देखने को मिल आप जहां पर इसी स्टॉक में लगातार पर सेलिप्रेशर देखने को मिल रहा है और ये स्टॉक एक सिमेद दाईरे मीटारल नजर रहा है एराउंड 250 रुपे इस टॉक में नीचे के एक स्ट्रॉंक सपोर्ट लेबल है जहांसे इस टॉक में एक मोमेंटम देखने को मिल रहा है इस टॉक में लगतार उपरी लेबल पर एक खनितदारी देखने को मिल रही है अगर आप इस टॉक में लोंग टम के लिए पोजीशन बनाना चाहते हैं तो रहांड 250 रुपे के एक बड़े स्टॉक लोज के साथ उपर के लोंग टम टार्गिट 320 रुपे तक के लिए आप इस टॉक को होल्ड करके चल सकते हैं यह वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद झाल करें दोर सकते हैं